Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो इस, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि रिसेंटली जो MT4, MT5 की Google Play Store से सभी ऐप यहां पर बंद हो गई थी, क्योंकि इंडियन अथॉरिटी ने MT4, MT5 की ऐप्स को Google Play Store से रिमूव कर दिया था, तो आप एक्सेस नहीं कर पा रहे थे। अगर आपका पहले से ही डाउनलोडेड थी तो आप उसको ट्रेड कर सकते थे। डेस्कटॉप वर्जन में MT4, MT5 चल रही है, एप्पल स्टोर पे भी चल रही हैं अगर आप एप्पल फोन यूज करते हैं। पर अगर आप Android phone यूज करते थे और अगर आपके पास इंस्टॉल नहीं थी तो आपको इशू था। अगर इंस्टॉल थी आप उसको यूज कर रहे थे। अब रिसेंटली इशू क्या आ रहा है, जो इंस्टॉल्ड ऐप है MT4, MT5 की वो फ्रीज हो रही है या फिर चार्ट अपडेट के लिए वहां पर मांग रहा है। तो मेरे पास आपके काफी ईमेल और क्वेश्चन आ रहे थे और मुझे भी आप में से ही एक ट्रेडर ने यहाँ पर रिकमेंड किया कि हम यहाँ पर क्या सोल्यूशन कर सकते हैं और MT4, MT5 को आप Android phone में किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे यूज करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा क्या इसका सोल्यूशन है और आप Android phone में MT4, MT5 को यूज कर सकते हैं। अगर आप पहली बार हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब द चैनल और चलिए चलते हैं वीडियो में। तो गाइज यहाँ पर मेरे पास सुबह से ही मेल आ रही थी, जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक यूजर है, MT4 not functioning auto shut, MT4 app mobile में अपने आप बंद हो गया, अपडेट करने को बोल रहा है पर प्ले स्टोर में अपडेट का ऑप्शन नहीं है। सर MT4 कैसे यूज कर सकते हैं, प्लीज गाइड। तो ये मेरे पास काफी ईमेल आ रही है। इसी तरह मेरे पास और भी ईमेल आई, जैसे कि आप यहाँ से दे सकते हैं MT4 application issue. Hello sir, sir हमारे MT4 में इशू आ रहा है जिसके स्क्रीनशॉट इस ईमेल में अटैच है, प्लीज चेक करें और इसके लिए कोई सॉल्यूशन प्रोवाइड करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आप देख रहे हैं कि अगर जैसे ही आप MT4 MT5 की एप्लीकेशन यूज कर रहे थे Android phone में, जिनके पास ऑलरेडी इंस्टॉल था, क्योंकि गूगल स्टोर पर से तो वो पहले से ही रिमूव हो चुका है, पर जिनके पास ऑलरेडी इंस्टॉल था वो इसको स्टिल यूज कर सकते थे, और जिनके पास इंस्टॉल था उनके पास ये प्रॉब्लम आ रही है, unfortunately your application is not supported, please update it to the latest version और कॉन्टैक्ट द ब्रोकर. अब क्या अगर आप अपडेट करने जाएंगे तो वहां पर ऐप स्टोर में ये ऐप अवेलेबल नहीं है, फिर आप ये एप्लीकेशन को लूज कर देंगे, तो आप अपडेट एप्लीकेशन नहीं कर सकते, क्लोज एप्लीकेशन ही करेंगे। और ये प्रॉब्लम काफी यूजर्स को वहां पर चल रही थी कि इसका क्या सॉल्यूशन आए, क्या किस तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर फिर एक यूजर ने जो यहाँ पर मेरे से कम्युनिकेट कर रहे थे उन्होंने एक सॉल्यूशन बताया। मैंने उनको बोला था कि आप इसको अपडेट मत कीजिए, जस्ट चेक कीजिए किस तरीके से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। और फिर उन्होंने ट्राई किया जो मेथड मैं आपको बताना चाहूंगा। तो अगर आपको अपडेट करनी है, आप इसका क्या सॉल्यूशन है, तो आप गूगल Android Play Store पर तो ये एप्लीकेशन अवेलेबल नहीं है, आप इसको अपडेट नहीं कर सकते हैं। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि आप अपने मोबाइल में, भले ही वो सैमसंग का फ़ोन हो, Xiaomi का फ़ोन हो या कोई और भी फ़ोन हो, एप्पल में तो ऑलरेडी इंस्टॉल है, आप यूज़ कर सकते हैं, डेस्कटॉप वर्जन यूज़ कर सकते हैं। पर अगर आपको इंस्टॉल करनी है या अपडेट के लिए मांग रहे हैं या चार्ट फ्रीज हो रहे हैं, फिर आप क्या करें, तो आपको एक ऐप डाउनलोड करनी होगी, उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, वो है हुयो we application library.
आप इसको जाकर वहाँ पर डाउनलोड कीजिए। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पर कि आप अपने प्ले स्टोर में जाइए, गूगल किसी भी प्ले स्टोर में जो भी फ़ोन है वहाँ पर हुआवे की आप ऐप को इंस्टॉल कीजिए। जब आप इंस्टॉल कर लेंगे वहाँ पर फिर आप देख सकते हैं M T four, M T five दोनों वर्जन वहाँ पर अवेलेबल हैं। जो दोनों वर्जन मेटाकोट्स के हैं वही आप यहाँ पर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि आप mt4 पर क्लिक करते हैं तो आपका mt4 app यहाँ पर डाउनलोड हो जा रहा है और फिर आप mt5 को भी डाउनलोड करते हैं तो mt5 app भी यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है। दोनों ऐप को हम यहाँ पर स्लोली डाउनलोड कर लेते हैं। जब डाउनलोड कर लेगा आपसे जो भी परमिशन मांगे आप उस पर एक्सेप्ट कर लीजिए, कोई इशू नहीं है, ये हार्मफुल कुछ नहीं है, जस्ट ये नॉर्मल प्ले स्टोर की ही ऐप है और वहाँ से ही आप इसको डाउनलोड कर रहे हैं। जब आप इसको डाउनलोड कर लेंगे तो हम ये और चेक करना चाह रहे हैं कि चार्ट यहाँ पर फ्रीज तो नहीं होते हैं, क्या ऐप ये प्रॉपरली वर्क करेगी नहीं करेगी। तो हम यहाँ पर सबसे पहले अगर आप देख रहे हैं mt4 की, mt5 की ऐप को आप यहाँ पर देख रहे हैं तो mt5 की ऐप को हम यहाँ पर खोलते हैं और डिफरेंट डिफरेंट चार्ट्स में जाकर हम देख रहे हैं कि चार्ट्स अगर आप क्लिक करेंगे तो चार्ट रिफ्रेश हो रहे हैं, चार्ट दिख रहे हैं, प्राइजेस मूवमेंट हो रही है। सेम ही आप दूसरी ऐप यहाँ पर mt4 या mt5 जो आप देख रहे हैं यहाँ पर भी चार्ट अगर हम क्लिक करते हैं बाय वन बाय वन सभी पर तो आप देखेंगे कि यहाँ पर भी आपकी जो ये ऐप है चार्ट रिफ्रेश हो रहे हैं और आप इसको यूज कर सकते हैं। तो ये एक बेटर सोल्यूशन है आपके पास, क्योंकि आपको Google Play Store पर तो MT4 MT5 नहीं मिलेगी और आप यहाँ पर ये हुआवे की एप्लीकेशन स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आप इसको सर्च कर सकते हैं या फिर मैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आप वहां जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर दोनों ही ऐप्स को आप यूज कर सकते हैं। बाकी आप ब्रोकर की ऐप देखना चाहेंगे तो एक्सनेस ब्रोकर की ऐप, अगर आप एक्सनेस को यूज करते हैं तो आप एक्सनेस को उनकी एक्सनेस की ऐप यूज कर सकते हैं और वहां पर ही आप ट्रेड कर सकते हैं, डेस्कटॉप वर्जन जो भी है। या एक्सएम ब्रोकर आप उसको यूज करते हैं तो उनकी ऐप भी अवेलेबल है, या बाकी ब्रोकर जितने भी हैं टिकमिल उनकी भी सभी ऐप्स अवेलेबल हैं, उनको यूज कर सकते हैं। पर के इशू आता है इनकेस अगर आप प्रॉप फर्म को यूज करते हैं और वहां पर अगर आपके पास M T four, M T five की अकाउंट है तो, और अगर आप मोबाइल के थ्रू यूज करते हैं, वो भी एंड्रॉयड मोबाइल यूज करते हैं, वहां पर इशू है, तो उस केस में ये सॉल्यूशन आपके लिए रहेगा। आप इसको डाउनलोड कीजिए और फिर यहाँ पर आप इनको ऑपरेट कर सकते हैं। होपफुली गाइज आपको इससे कुछ हेल्प मिली होगी। Please like the video, share कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।